तीन असम्रेक बिंदों से होकर जाने वाला वृत कागज पर एक बिंदु पीले, परकार की साहिता से एक वृत्त खींचे, जो बिंदु पी से होकर जाता है क्या हम बिंदु पी से होकर जाने वाला एक और वृत्त खींच सकते हैं? ऐसे कितने वृत्त खींचे जा सकते हैं? देखिए आकरिती 33 आप देख सकते हैं कि ऐसे अनेक वृत्त खींचे जा सकते हैं इसी तरह दो बिंदों P वा Q से होकर जाने वाले अनेक वृत्त खींचे जा सकते हैं देखिए आकरिती 34 क्या तीन असंडरेक बिंदूओं P, Q वा R से होकर जाने वाले अनेक वृत्त खीचे जा सकते हैं? प्रमे 5 कथन तीन असंडरेक बिंदूओं से होकर एक और किवल एक वृत्त खीचा जा सकता है जात है A, B और C तीन असंडरेक बिंदूओं है सिद्ध करना है A, B और C से एक और केवल एक वृत खीचा जा सकता है रचना बिंदू A को B से तथा B को C से मिलाईए A, B और B, C के लामारधक क्रमशह, PL और QM खीचिये माना PL और QM एक दूसरे को बिंदू O पर प्रतिछेद करते है O को A, B और C से मिलाईए उप पत्ती बिंदू O A, B के लंबारधक PL परिस्थिते इसी लिए O A बराबर O B यह हमारा पहला समी करण है यहां पर हमने प्रमेगा इस्तिमाल किया है किसी रेखाखन के लंबारधक में इस्थित प्रतेक बिंदू रेखाखन के अंत बिंदू से समान दूरी पर पर होती है यहां पर हमने O A VARBAR O B बताया इसे समी करण एक लिया किसी रेखाखन के लंबारधक में इस्थित प्रतेक बिंदू रेखाखन के अंत बिंदू के अंत बिंदू से समान दूरी पर होती है इस प्रकार इसी प्रकार O BC के लंबारधक M Q पर इस्थित है इसी लिए O B बराबर O C इसे हम समी करण दो ले लेते हैं अब कहीं हम समी करण एक और दो से देखते हैं तो O A बराबर O B बराबर O C बराबर हम इसे तिज्जा R मान लेते हैं R माना ये R है तो PL और Q M एक ही बिंदू से एक ही बिंदू पर एक ही बिंदू पर प्रतिछेद करेंगे तो इस प्रकार हमने देखा कि O एक मात्र बिंदू है जो A B और C से समान दूरी पर से समान दूरी पर होंगी O एक मात्र बिंदू है जो A, B और C से समान दूरी पर होगा अतहा तीन असन रेक बिंदू से एक और केवल एक एक केवल एक व्रित होकर जाता है होकर जाता है तो हमने इसे दिखिया कि तीन असन रेक बिंदू से एक और केवल एक व्रित होकर जाता है इस प्रमे में यही सिद्ध करना है हम इस तत्यका उप्योग त्रिभुच के तीनों शीष से होकर एक व्रित खीचने में करते है इस व्रित को त्रिभुच ABC का परिवरित और इसके केंद्र को त्रिभुच का परिकेंद्र कहा जाता है करके देखे एक व्रित का चाप दिया गया है देखिए आकरिती 36 वृत्य का केंदर ग्याद कर वृत्य को पूरा कीजिए सोचें एवं चर्चा करें क्या तीन समरेग बिंदुओं से होकर जाने वाला कोई वृत्य खीचा जा सकता है?